नागरिकता कानून और एनआरसी थोपेगा। अगर तुम्हारा समझौता नहीं हुआ, मंत्री होकर मध्यस्थता नहीं करते हो, मुख्यमंत्री हो ना, जाना चाहिए था तुम्हें शाहीन बाग। हमारी बहनों का दर्द, उनकी मांगों को Delhi के नाते रखना चाहिए था ना देश के तानाशाह और गृह मंत्री के सामने। क्या तुमने ऐसा किया kejriwal? तुमने नहीं किया। तुमने हमारी बहनों को यहाँ तक बयान दिया कि अमित शाह तुम हटाना नहीं चाहते हो शाहीन बाग की बहनों को, और arvind kejriwal तुमने ये कहा कि अगर तुम गृह मंत्री होते घंटे में शाहीन बाग हटा दिया गया होता, खाली करा दिया गया होता। अगर इतनी ही हिम्मत है तो kejriwal ये जोड़, ये जोर और ये जुल्म हमारी बहनों पे ही क्यों चल रहा है? तुम में इतनी ही हिम्मत, इतना ही दम था तो शाहीन बाग की बहनों को हटाने की बजाय उस तानाशाह को ललकार के कहते कि उसे हटना चाहिए इस मुल्क की सत्ता कुर्सी से, जिसे इस मुल्क को बर्बाद करके बेरोजगारी, महंगाई और गरीबी की आग में झोंक कर रखा है। लेकिन तुमने नहीं कहा। अगर तुम्हारा arvind kejriwal समझौता नहीं हुआ भाजपा संघ के साथ, तो पूछना चाहते हैं, यही तो जामिया के बच्चे थे, यही तो जेएनयू के बच्चे थे, जब तुम रामलीला मैदान बैठे थे, भ्रष्टाचार की लड़ाई लड़ रहे थे, यही विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले हमारे युवा बच्चे तुम्हारा समर्थन करने निकले थे। लेकिन जब इस तानाशाह और इसकी पुलिस ने नागरिकता कानून का विरोध कर रहे हमारे जामिया जेएनयू के बच्चों को पीटा, कभी पुलिस और कभी गुंडों को भिजवाकर नकाब पहनाकर पहुंचाया, पीटा बेरहमी से, तुम्हें kejriwal मियां नहीं गए, तुम जेएनयू नहीं गए, तुम उन अस्पतालों में नहीं गए जहां पर हमारे बच्चों के हाथ पैर और आंखें फोड़ दी गई। क्यों kejriwal? ये प्रश्न बनता है, पूछिएगा अपने आप से भी कि क्या kejriwal के पास जवाब है इसका। बजे तक में हेडक्वार्टर ली गई, Jama masjid गया, आपकी ये बहन और बेटी गई, प्रियंका गांधी इंडिया गेट पर बैठी रही, क्योंकि हमारे बच्चों को एनआरसी का विरोध कर रहे थे। जामिया और जेएनयू के बच्चों पर अत्याचार हुए, उन्हें पीटा गया, उसके बाद उन्हीं पर झूठे मुकदमे बना दिए गए। कौन गया था?
kejriwal Delhi गई, रात को 3-3 बजे कड़कती ठंड में बच्चे मुकदमे उनसे वापस लेने का दबाव बनाया और मुकदमे वापस हुए भी। kejriwal तुम आईटीओ नहीं, तुम अस्पतालों में हमारे बच्चों को देख नहीं, ये प्रश्न उठता। ये कौम भोली जरूर है, नहीं है। बहुत से लोगों को और सियासत को इस पुरानी हमने देखा है। आज kejriwal एक धोखा है, कैसे कैसे उसने पलटी मारी, चाहे 370 का, चाहे असम का, चाहे Delhi के अंदर अंदर पूरे मुल्क में एनआरसी नागरिकता का मुद्दा हो, पलटी उसे ये लगने लग गया है कि वहां का वोट उसकी जेब में है। क्यों? क्योंकि मुफ्त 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 सब आ गए हैं और बड़े मुद्दे को इस मुल्क के सामने जो बड़ा मुद्दा खड़ा है नागरिकता कानून एनआरसी, उसको भूल गए हैं, उसको भूल गए हैं। इसको मुद्दे पर जरूरत नहीं है, क्योंकि मुफ्त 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 की एक मोटी चादर अपनी नाकामियों पर चढ़ाकर पार हुआ है, वो तब तब डूबा है। तुम भी आज तो नाव में सवार हो, इसलिए तुम्हारी नाव इस 2020 के Delhi के चुनाव में डूबनी तय। ये आपको सोचना। कश, ये मेहनत कश लोग हैं, ये मजदूरी मेहनत करने वाले लोग हैं, ये हिंदुस्तान हो ये Delhi हो, हाथों ने मेहनत करके बनाए, इन्हें रोजगार चाहिए। आज बेरोजगारी की मार झेल रहा है हमारा युवा, आज रोजगार नहीं देते, महंगाई कम करते और करोड़ों रुपए विज्ञापन के खर्च कर दिए। ये कहते थे छत्तीसगढ़ में congress नहीं आ रही, मध्य प्रदेश, राजस्थान, पंजाब में congress नहीं आ रही, सारे सर्वे congress को हराते हुए 2 या 3 सीटें दे। देखिए Delhi में congress 70 सीटों पर चुनाव लड़ रही, शीला दीक्षित जी के 15 सालों के चुनाव पर कामों पर चुनाव लड़ रही, और आपकी ये बेटी, आपकी ये बहन जिसे 15 में आपने अपना विधायक बनाया, अपने कामों के दम पर, आपके दम पर उस तानाशाह को भी ललकार रही है और यहां से चुनावी मैदान में भी खड़ी। आज आपसे कहूंगी, फैसला सोच समझ कर करिए। देश हाथों से निकल चुका है, 4 साल सिर्फ संघर्ष बचा है, करेंगे संघर्ष। congress झुकने वालों में से नहीं, congress समझौता करने वालों में से नहीं। मुल्क का इतिहास आजादी का उठाकर आज तक देख लीजिए, जहां कल खड़े थे वही आज हम हाथों से निकल गई तो आपका हमारा संघर्ष वो दुगना हो जाएगा।
आज मुल्क को कहूंगी, जब देश की सत्ता सरकार तानाशाह हो जाती है, किसी को सुनती नहीं, अपने फरमानों को थोपती चली जाती है, तो आवाम को उस तानाशाह सत्ता की चाबी अपने हाथ में रख लेनी चाहिए। मैं आपसे कहूंगा, वो तानाशाह सत्ता पे लगा कोई और नहीं, सिर्फ congress हो सकती है। आज पूरे देश में आप देख लीजिए, राष्ट्रीय पार्टी अगर कोई है, इन तानाशाहों के फरमानों पर, तुगलकी फरमानों पर, इस देश को बांटने वाले कानूनों की अगर कोई आड़े आ रहा है तो वो congress आ रही है।
Congress पार्टी जिंदाबाद, Congress पार्टी जिंदाबाद, alka lamba।
सिर्फ 5 मिनट बचे हैं, 5 मिनट बाद 5 बजते ही ये चुनावी जनसभा और ये Delhi का पूरा चुनाव थम जाएगा। मैं सिर्फ अब अंतिम बार कहकर जा रही हूं, arvind kejriwal, अगर तुम इतने ही ईमानदार थे तो लाल बहादुर शास्त्री द्वारका से, लाल बहादुर शास्त्री के पोते, नारा दिया था लाल बहादुर शास्त्री जय जवान जय किसान, उसके पोता 1 करोड़ की नौकरी छोड़कर आया था, नाम है आदर्श शास्त्री। क्यों टिकट काटी उस लाल बहादुर शास्त्री के पोते आदर्श शास्त्री की kejriwal तुमने? वो तो ईमानदार था, जीता हुआ विधायक था और उसकी टिकट काटी तो काटी। अरे भाई kejriwal दी किसको? क्या किसी युवा ईमानदार पढ़े लिखे आजादी से आए हुए किसी को दी? नहीं। kejriwal chandni chowk विधानसभा की तरह द्वारका में भी उसी को टिकट दे दी जिसे 15 में kejriwal तुम ही बताते थे ये भ्रष्ट है, इन्हें हराओ। और लोगों ने, चाहे द्वारका वाला विधायक हो, आपने kejriwal भ्रष्ट बताया, दोनों को हरा दिया था। आज 20 के चुनाव में kejriwal ने उन्हीं हारे हुए विधायकों को अपना 20 में टिकट को समझना हो। आज यहां पर जिस 70 साल के आदमी को टिकट दिया है, आज इस अगर alka lamba के सामने आवाम का जो भी फैसला आएगा, ईमानदार संघर्ष करने वाला से टिकट दिया। kejriwal पूर्व विधायक था, 40 सालों से लूट कर इन इलाकों को तो तुमने उसमें कोई ऐसी रुचि नहीं है, लेकिन kejriwal जानता है कि वो निकलेगा गलियों में, बेटी और बहन को हराना उस kejriwal की नाक का प्रण बन चुका है, क्योंकि ये बेटी ही 15-20 सीटों पर arvind kejriwal तो जिन्हें 15 में भ्रष्ट करके आप लोगों के बीच से जा रही हूँ।